दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम OLA Electric Share के लेटेस्ट न्यूज़ के बारे में बात करेंगे। तो चलिए आज की डिटेल की अगर हम बात करें तो आप यहाँ पर देखिए, OLA Electric आज के दिन एक सौ दस रुपये पर ट्रेड करा है और लास्ट ट्रेडिंग डे में हमें लगभग आधे परसेंट का हमें इसमें फॉल देखने को मिला है। और यहाँ पर पिछले दो दिन से हमें इसमें फॉल देखने को मिल रहा है। बीच में हमें इसमें अच्छी खासी तेज़ी भी देखने को मिली थी, लेकिन फिर से हमें सेलिंग प्रेशर देखने के कारण यहाँ पर हमें फिर से ये 110 के लगभग आता हुआ देखने को मिला है। यहाँ पहले तो ये 106, 108, 107 तक चला गया था। तो यहाँ पर से क्या है कि देखो ये जो तेज़ी थी वो बहुत मतलब जो रेपुटेशन वाले बड़े बड़े जो फंड हाउस है उन सभी ने इसमें एक तगड़ा मतलब टारगेट दिया, अच्छा पॉजिटिव टारगेट दिया था कि भाई ये 140, 160 और एक ने तो 180 तक का भी टारगेट मतलब शॉर्ट टर्म टारगेट दिया था कि भाई ये यहाँ तक हमें जाता हुआ देखने को मिलेगा। उसकी वजह से बहुत सारे लोगों ने बाइंग, जो आप सभी जानते हैं टारगेट देने के बाद बाइंग तो खैर अब मिलती ही है, तो उस बाइंग की तेज़ी की वजह से इसमें हमें तेज़ी देखने को मिली। लेकिन यहाँ पर कोई एक ढंग की अगर पॉजिटिव न्यूज़ जो आ जाती बीच में अगर कोई, तो ये शेयर आराम से आपको 200 प्लस जाता हुआ देखने को मिल जाता। लेकिन क्या है कि वो सिर्फ जो टारगेट न्यूज़ है उसकी वजह से शेयर इतना नॉन स्टॉप ऊपर जाता हुआ हमें देखने को नहीं मिलता है। इसलिए मेन रीज़न तो ये था। बीच में तो अपर सर्किट भी लगा था, आप यहाँ पर देखिए बीच में हमें अपर सर्किट भी देखने को मिला था। और रही बात यह कि भाई अब हमें क्या करना चाहिए, तो देखो OLA Electric लगभग वन मंथ में आप देखेंगे ये इसी रेंज में कंसोलिडेट करा है, लगभग 114 से 110, 105 के लगभग ये कंसोलिडेट करता हुआ हमें देखने को मिल रहा है। तो ये थोड़े दिन तो कंसोलिडेशन फेज वैसे चलेगा, बीच में कोई मतलब बड़ी ऑर्डर की न्यूज़ या बड़ी कोई भी पॉजिटिव न्यूज़ आ गई तो ये शेयर हमें नॉन स्टॉप ऊपर जाता हुआ देखने को मिल सकता है। बाकी लॉन्ग टर्म में ये शेयर आराम से हमें अच्छा खासा, क्योंकि इसना इसका तो बिजनेस तो बढ़ना ही है। ये है कि भाई ईवी मार्केट का जो मार्केट शेयर है वो भले ही कम पड़ रहा है, लेकिन बैटरी मार्केट, बाकी ईवी मार्केट तो खैर है ही, ईवी बाइक, ईवी कार वगैरह तो लॉन्ग टर्म के लिए बेस्ट शेयर है। आपके पास शेयर है तो आप होल्ड कीजिए, डरने की ज़रूरत नहीं है, हमें इसमें तेज़ी देखने को मिलेगी। बस ये है कि अभी कोई पॉजिटिव न्यूज़ या फिर कोई भी मतलब अच्छा रिएक्शन हमें देखने को नहीं मिल रहा है, उसकी वजह से हमें थोड़ा सा कंसोलिडेशन फेस देखने को मिला है। बाकी शेयर में कोई भी दिक्कत नहीं है।